वो आज रात को अप्रूव हो सकता है या मैक्सिमम कल अप्रूव हो सकता है यह ख़बर है रोइटर्स की रोइटर्स का यह कहना है कि 29 दिसंबर को SEC ने सब को बोला कि भाई जिस जिसकी जो कमी है अप्लिकेशन के अंदर वो ओके करे रिवाइज अप्लिकेशन सब्मिट करें 29 दिसंबर वाज दा लास दे टू सब्मिट आल दी अप्लिकेशन सब्मिट किया उसके बाद खबर यह है कि SEC आज रात यह मैक्सिमम कल जो की तीन जिनवरी है अपने जितने भी बारा से तेरा जो स्पॉट बिटकोइन उटिफ से अल्मोस्ट उनको सबके सब अगरी कर चुके हैं जितनी अमेंटमेंट्स थी सारी स्पॉट बिटकोइन उटिफ अप्लिकेशन ने अपनी एप्लिकेशन को अप्रूब करके SEC की जो एक्सपेकशन थी उनको मीट आउट करके एप्लिकेशन सब्मिट कर दी हैं हाई चांसे ज तारीक में यह अप्लिकेशन अप्रूव हो गए, अप्रूव होने की 6-7 दिन का टाइम मिल जागा इन कमपनीज को कि वो 10 तारीक को Spot Bitcoin ETF जो है वो launch कर सकेंगे product market के अंदर तो आप समझ सकते हो कि इसलिए यह momentum है कि आप देख रहे हो कि Bitcoin जो है और अब जो खबर यह सुनने में आ रही है, Reuters के दुआरा कि यह applications अप्रूव होते ही, right, Bitwise करके जो है, आप वो खबर देख सकते हो कि BlackRock का यह report है, जिसमें BlackRock when among asset managers that submit updated filings for Spot Bitcoin ETFs, यह इस खबर को मैं link में डाल दूँगा, आप यहाँ देख सकते हो Bitwise यह कह रहा है कि Bitwise ETF might buy 200 million US dollar worth of Bitcoin, इसका मतलब क्या है कि अगर Bitwise ने यह बोला है कि 200 million US dollar का Bitcoin जाए, वो 200 million US dollar के fund से शुरुआत कर सकता है तो उसने अगर यह बोला है, तो आप इससे ही अंदाजा लगाएं कि जो BlackRock है जिसने सिर्फ 10 million US dollar बोला है बाकी सब funds ने भी 10 million US dollar के आसपास बोला है, अब अगर Bitwise यतने बड़े fund को project कर रहा है तो आप सोच सकते हैं कि BlackRock भी अपनी यह नो अगर 200 million US dollar और बाकी fund भी अगर अपनी projection को बढ़ाते हैं तो Reuters का ही कहना है कि अगले कुछ हफ्तों में 1 billion US dollar जो Bitcoin के दर रेंटर कर सकता है through spot Bitcoin ETF इसलिए यह momentum जो है आप देख रहे हो कि यह बढ़ावा है और खासकर इस cover के बाद और यहीं नहीं कि आपने देखा होगा कि JP Morgan जैसे जिसमें Jamie Diamond जो हर वक्त Bitcoin को abuse किया गालिया दी आज भी वो कहते हैं कि अगर वो power में होते हैं वो Federal Reserve में होते हैं उनके हाथ में power होती तो वो Bitcoin को क्रिप्टो को बंद कर देते और एक तरफ हो यह कहना है और दूसरी तरफ जो BlackRock ने JP Morgan को authorized participant के रूप में include किया है अपन जो company देखेगी वो JP Morgan है वो ensure करेगी कि buying, selling and reduction of Bitcoin spot ETF जो conversion होके बंदे के पास consumer के पास dollar पहुँच जाए उसको facilitate करने के लिए JP Morgan की services जो है वो higher game BlackRock ने तो एक तरफ JP Morgan जो है वो Bitcoin के अंदर opportunity ठूण रहा है पैसे कमाने के लिए और दूसरी तरफ जो उसका CEO है वो गालिया दे र और हम देख रहे हैं कि एक तरफ से demand बढ़ने की उमीद है, demand जिस तरीके से यह जो entities है जो spot Bitcoin ETF applications जो इतना बड़ा पैसा अगर Bitcoin में डालने लिए तियार है और demand बढ़ रही है और इतरह से exchanges पे से almost Bitcoin अपने all time low पे पहुँच गए in terms of supply यह reserves जो है वो exchange पे बहुत कम हो गए क् लोगों को लग रहा है कि अब ETFs के आने के बाद Bitcoin का price बढ़ सकता है तो as a store of value narrative को चलते हुए Bitcoin को exchange से हटा के लोग अपने cold wallets में डाल रहे हैं तो यह हमें देखने को भिल रहा है एक और जो ख़बर है दूसरी खबर है कि जो भी जो हावनिंग का year होता है जैसे past में भी देखा गया और अब भी जो 2024 हावनिंग का year है जैसे और ऐससे पहले जो second हावनिंग थी फर्स हावनिंग थी आप यह देख सकते हो कि first हावनिंग में यहाँ पर event था December में उसके बाद से वहाँ पर bullish sentiment देखा गया उस particular साल में अगर हम second हावनिंग में देखें तो यह second हावनिंग का साल है yellow वाला इसमें भी आप देख सकते हो कि bitcoin हावनिंग के बाद किस तरीके से pump किया ऐसे third हावनिंग में देखें हावनिंग के बाद bitcoin कै अगर हम similar patterns को देखें पास्ट के तो bitcoin हावनिंग वाला जो year होता है उसके बाद bitcoin generally does well right in that particular year और हम यह देख रहे हैं कि bitcoin के उपर जो network के उपर जो transactions है वो 7,31,000 transaction होई new year eve पे जो कि अपने अब में record है all time high है इसमे obviously 42% जो role है वो ordinals का है ordinals का करीब 42% share का मतलब है almost 50% जाए वो ordinals की transactions है तो ordinals की आने के बाद bitcoin की transactions है वो पड़ी है 7,30,000 transactions है और सबसे बड़ी बाद miners बहुत कोश है क्योंकि miners are having a very good time you know in bitcoin right और यह वो खबर है कि जहापे bitcoin rises past 45,000 US dollar emit US spot bitcoin ETF approval की का जो anticipation है right तो यह थी वो खबर है यह थी crypto की ताज़ा खबर मेरे एक हैल से मेरा यह opinion है कि spot bitcoin ETF अरड़ी priced in है वाला ऐसा नहीं कि अब लोग जगर है या अब वो you know bitcoin spot ETF की जिस दिन से black rock ने apply किया था like तब से हम एक momentum देखने है price के अंदर तो priced in है काफी सारी चीज़ें लोगोंने अरड़ी कोई आज उनको anticipation नहीं anticipation बहुत टाइम से approval की हमने भी कई videos बनाएं लेकिन अब obviously कितना पैसा spot bitcoin की तुरू आता है क्या momentum बनता है वो अगले एक एक दो हफते बड़े crucial है वो clarity दे देंगे एक momentum दे देंगे किस तरीके से institutions इसके अंदर interest ले रहे हैं तो अगले एक दो हफते बड़े crucial है यह बड़ यह 100% sure है कि market में इस तरह कि instrument की demand थी क्योंकि जो high net worth individual है financial institutions है regulated entities है वो bitcoin के अंदर finance पे या kraken पे या को कोईन पे जाके bitcoin भाई नहीं करते हैं उनका why करने का तरीका यह है कि regulated instruments के तुरू entry लेना तो वो instrument गायब था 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 नहीं अब वो instrument आगया तो देखने वाली बात है कि इसका bitcoin के उपर प्रभाव कै जैसे पढ़ता है कि इसका प्रभाव वैसे ही पढ़ेगा जैसे gold के उपर gold ETF आने के बात पढ़ाता यह देखने वाली बात है बट आज की रत और कल का दिन बहुत important है इन दोनों दिनों के अंदर अगले 24 से 36 गंटे के अंदर bitcoin के spot ETF के approval की approval आ सकता है और अगर आता है तो द आंद्यू वर्णारा वैसे वर्णाराव जाता है अजया थे प्रभाव मुशन है झाले के उपका बाता है कdır आता है जर दोने आगले का अंदर की आंदृ एक प्रणाराव ज्यूशन पहाँ़ और आथ जिले के अधन मुशन देंगता है अबश्यक, अवड़़ग रोने ल